Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY. मैं हूं अविनाश कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार एसआई और बिहार एएसआई के भर्ती के ऊपर। यह भर्ती जो आयोग जारी करेगी बीपीएसएससी यानी बिहार सेवा अवर आयोग इस भर्ती को ऑर्गेनाइज करेगी। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग इस भर्ती को ऑर्गेनाइज करेगी और इसमें बेसिक जानकारी हम लोग लेने वाले हैं। इसका भर्ती कब तक आएंगे, इसका नोटिफिकेशन आपको जारी होने में कितने दिन लगेंगे, ये सारे चीज़ हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इसमें सारे चीज़ बेसिक चीज़ लिखे गए हैं, तो वो चीज़ हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे और यहाँ पर जो चीज़ें हम लोग को जानना ही चाहिए वो चीज़ हम लोग देखने वाले हैं। तो बिहार पुलिस में बम्पर नौकरी आने वाली लगभग 8000 पद सृजित किए गए। अलग अलग जिलों में इन पदों का सृजन की गई। ये अलग अलग जिलों में इतने पद है, आप ये चीज़ को देख लें, ठीक है। जैसे पटना में सबसे ज़्यादा 635 और एक सौ छियासी पद सृजित किए गए हैं। ए एस एस आई के लिए 635 और ए एस आई के लिए 186। उसी तरह सभी जिलों में आप इस चीज़ को देख लें। उसके बाद कहते हैं, इसके बाद अब यहाँ पर जो सेवा आयोग है, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग है, इस एग्ज़ाम को दी जा सकती है, इसका ऑर्गेनाइज करने के लिए, एग्ज़ाम भर्ती को ऑर्गेनाइज करने के लिए। और इसके कुछ ही महीने, सब कुछ ठीक रहा तो कुछ ही महीने में इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकती है। A S I, A S I के लगभग दोनों मिला मिलाकर पद जो होंगे सात हज़ार आठ सौ सैंतालीस पद के आसपास लिए जाएंगे। तो ये आपका पद रहेगा। अब इसमें हम लोग जानते हैं कितना नोटिफिकेशन आने के चांसेस रहेंगे। तो तीन हज़ार आपको अप्रॉक्स तीन हज़ार, वन मिनट, तीन हज़ार नौ सौ तेईस या चौबीस पोस्ट आने के चांसेस रहेंगे। भर्ती तीन हज़ार नौ सौ चौबीस पोस्ट मानकर चले आपका ये भर्ती रहेगा, क्योंकि आधे जो पोस्ट होते हैं आठ हज़ार पोस्ट हैं, आठ सात हज़ार आठ सौ सात हज़ार आठ सौ सैंतालीस पोस्ट है, जिसमें आधे जो फिलअप किए जाते हैं प्रमोशन थ्रू, जो पुराने स्टाफ होते हैं उनको, उनको प्रमोशन दी जाती है, और जो बचे हुए पोस्ट होते हैं उस पर भर्ती निकाली जाती है। तो बचे हुए पोस्ट लगभग तीन हज़ार नौ सौ चौबीस होंगे, तेईस होंगे। तो इतने पोस्ट पर आपको भर्ती आएगी। अब इसका नोटिफिकेशन आपको कब तक जारी हो सकता है, जैसे कि आप सभी को पहले भी बताया कि अक्टूबर या नवंबर, अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकते हैं। तो इसका नोटिफिकेशन इस समय आपका जारी हो सकता है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आपका नोटिफिकेशन ये आप अपना प्रिपरेशन करते रहें और जो प्रिपरेशन में आ, और बेहतर करें, अपना समय बेहतर दें। और इस वीडियो को देखने के लिए आपसे बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।